Good evening friends, a warm welcome to all of you. Welcome to Stake Guruji. इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं आलोक इंडस्ट्री का क्वार्टर टू का रिजल्ट। जी हां, कल यानी कि 18 अक्टूबर 2021 को आलोक इंडस्ट्री का क्वार्टर टू का रिजल्ट आ रहा है। जो हम रिजल्ट डिस्कस करने वाले हैं उसका जो बेसिस है वो है एक्सपोर्ट डाटा। यूएस, यूके और यूरोपियन कंट्री में जो एक्सपोर्ट हुआ है उसको लेकर डिस्कस करेंगे। साथ में जो MEIS है यानी कि मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट ऑफ इंडिया, इसका भी डाटा हमने कलेक्ट किया है और इस, इनकी एक स्कीम भी आई है टेक्सटाइल सेक्टर को लेकर, जिस प्रकार गवर्नमेंट की पीएलआई स्कीम आई है यानी कि प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव दस हजार आठ सौ तिरासी करोड़ की, साथ में सात मेगा टेक्सटाइल पार्क। तो इन सारी स्कीम के आने से जो आलोक इंडस्ट्री को एक बेनिफिट होने वाला है वो है एक्सेप्शनल गेन का। तो इस बार के जो क्वार्टर रिजल्ट है उसमें एक्सेप्शनल गेन देखने के लिए मिल सकता है। साथ में पिछले क्वार्टर में जो इसका रिजल्ट आया था, रेवेन्यू था, वो 1220 करोड़ है। इस बार जो अनुमान है आलोक इंडस्ट्री का वो 2000 करोड़ रेवेन्यू आने का अनुमान है और 150 करोड़ की प्रॉफिट की संभावना है। अनलॉक की जो थीम है वो भी बहुत अच्छी वर्क कर रही है, यानी कि जो डिमांड है काफी इंक्रीज हुई है टेक्सटाइल को लेकर। साथ में जो इसकी पीयर्स कंपनियां हैं यानी कि इसी ग्रुप की सेम सेगमेंट की जो कंपनियां हैं उन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। चाहे आप वेलस्पन को ले लीजिए, ट्राइडेंट को ले लीजिए, अरविंद को ले लीजिए, तो इन कंपनियों ने बहुत ज़्यादा बेहतरीन परफॉर्मेंस की है। लेकिन जो आलोक इंडस्ट्री लिमिटेड है एक रेंज बाउंड के अंदर स्टक होकर रह गया है और इस बार इसको क्वार्टर रिजल्ट से काफ़ी उम्मीद है जो भी इसके इन्वेस्टर्स हैं। साथ में एक और डाटा आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सितंबर के महीने में जो एफआईआई है, फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर, उन्होंने अपनी होल्डिंग को बढ़ाई है। 1.30% से उन्होंने इंक्रीज करके 1.39% की है, जो कि एक पॉजिटिव है। साथ में पीएलआई से जो बूस्ट होने वाला है वो है मैनमेड फाइबर, एमएमएफ अप्रैल और टेक्निकल टेक्सटाइल, और इन तीनों सेगमेंट में आलोक इंडस्ट्री जो कि साढ़े बारह हजार करोड़ की मार्केट कैप के साथ, अ, कंपनी है वो लीड कर रही है। संभावनाएं हैं कि कल के दिन जो रिजल्ट है वो रात के 9 बजे के करीब आएगा। जैसे ही रिजल्ट आएगा आपके साथ हम शेयर करेंगे, साझा करेंगे, क्योंकि इससे पहले अभी तक जो पिछला रिकॉर्ड है कभी भी रिजल्ट मार्केट टाइम के बीच में नहीं आने वाला है। साथ में कल के दिन वॉल्टिलिटी बहुत ज्यादा रह सकती है आलोक इंडस्ट्री में। बाकी जो भी अपडेट होगा आपके साथ शेयर करेंगे। होप करते हैं जो रिजल्ट होगा वो पॉजिटिव होगा। As per export data, as per demand and supply, जो रिजल्ट है पॉजिटिव आने की पूरी उम्मीद है। बाकी फ्यूचर की सभी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ ज्यादा से ज्यादा व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें। आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।